Hello students, today I am going to teach you science subject and chapter number 8 Vines, Storms and Cyclones जो हवाई होती है Storms याने जो तूफान आते हैं और चक्रवात आता है उस फिर लेसन डिपेंड़ है लेसन नमबर 8 है Vines, जो हवाई है Storms, तूफान and और क्या है Cyclones याने चक्रवात पॉइंट यहाँ बता है Air accepts pressure एकसर्स करती है जो हवाई होती है वो दबाव डालती है दबाव करती है दो नमबर में पॉइंट तू है दा लीव, जो पत्ते होते है होप ट्रीज, हैरस ओफ, हैड अपने जो बाल उड़ते हैं अपने बाल होते है एंट फ्लैग जो जन्डे होते है अंदा टेमपल पे जो ले रहाते है Flutter, due to wind हवा चलने पर क्या है वो भी ले रहाते हैं हमारे बाल उड़ते है जो लिव, जो टीज की पत्ते होते हैं दोलते हैं, हिलते हैं अपने जो बाल होते हैं hairs of head and flag हमें मालूम पड़ते हैं कि हवा चल रही है on the temple क्या ले रहाते हैं due to wind flitter due to wind the moving air जो हवा चलती है is called the wind जो air हवा चलती है वो क्या केलाती है wind केलाती है the moving air is called the wind increased बढ़ती है wind speed से increased हवा की जो रफतार है वो क्या है में इजाफा होता है हवा के दबाव के साथ होता है increased wind speed is accompanied by a reduced air pressure जो हवा की रफतार में क्या है हवा के दबाव के साथ उसमें इजाफा होता है increased हैने क्या है हवा जो है बड़ी जो हवा की गतिमान बढ़ती है तो हवा के दबाव के साथ होती है वो भी बढ़ती है, increased होती है wind speed is accompanied by a reduced air pressure all moves from the region where the air pressure is high जहाँ का क्या है, pressure ज्यादा high होता है, उचा होता है to the region where the pressure is low के हवा का दबाव ज्यादा होता है इलाके में और कहीं उसका दबाव कम होता है, लो होता है air moves चलती है, जो हवा from the region, जो इलाके से चलती है where the air pressure is high, कई हाई होता है to the region where the pressure is low air expands फैलती है on heating, क्या है, गर्मी से फैलती है and contracts on cooling wind currents are generated due to uneven जो अनिवन होता है, heating जो बढ़ जाती heating कभी कभी बीट्वीन धा इक्वेटर जो भूमती रेखा होती है and the pulse जो धुरू होते हैं उनके uneven heating of land and water wind currents are generated due to कैसे होता है due to uneven जो चलती है, heating गर्मी एकदम हो जाती है जो बीट्वीन धा इक्वेटर एंड धा पॉल्स दरिम्यान जो होता है जो भूमती जो रेखा होती है जो यह है इक्वेटर एंड धा पॉल्स जो पॉल्स होते हैं and uneven जो धुरू होते हैं uneven heating of land and water cyclone is जो चक्रवात आता है केचाना जाता है by different names in different parts of the world दुनिया में जो क्या है जो cyclone आता है जो चक्रवात हो क्या है different नाम से पहचाना जाता है hurricane in American hurricane जो continent है and typhoon in Japan and Philippines जो होता है चक्रवात आता है हर एक जो वर्ल्ड में आता है तो हर country उसके साब से नाम रखती है नहीं हाँ cyclone is known by different names in different parts of the world hurricane in American जो अमेरिकन खंड है American continent है and typhoon in Japan and flea pines factors like जो हवा के जो हिस्से होते है जो जब factors है like wind wind speed है जो हवा की गती है जो हवा से रफ्ता चलती speed होती है wind direction जो हिसके दिशा होती है temperature and humidity जो उसकी भेज होता है contribute हिस्सदार होते है to the development of cyclones cyclones बनाने में यह सब क्या है जो हिस्सा होता है factors like wind speed wind direction temperature and humidity contribute to the development of cyclones the cost line is जो समुदर तरट होते है is vulnerable to cyclones Odisha was heat बाया cyclone जो उडिशा है उसमें क्या है उसका सिकार बना था on 18 October 1999 में Odisha में ही यह साइकलोन आया था चक्रवात आया हुआ था the cyclone smashed कितबा कर देता है many houses and made many people homeless जो उडिशा में 19, 18 October 1999 में आया था तो क्या है cyclone ने smashed किया है बहुत से घर जो विजाड दी है and made many people houseless जो लोग घर बगेर के हो गए थे and many people lost अपने अपने जाने गमा दी थी जो साइकलोन आया था भी हार उडिशा में यहां लिखावा है कि जो है उडिशा वोज हीट बाई a cyclone on 18 October 1999 the cyclone smashed many houses and made many people homeless and many people lost their lives the warm air जो गरा मेर होती है is lighter hulki होती थेन the cold air the warm air is lighter than the cold air the equator the equator regions जो equator regions में रेते हैं जो भूमदी रिखा के पास में रेते हैं region get maximum हाँ ज्यादा गर्मी होती है maximum heat होती है from the sun sun के गर्मी ज्यादा होती है the air in this region जो हवा होती है gets warm गरम होती है and rises up and cooler air from the region in the 0 degree होती to 30 degree latitude अक्षा उसके में होती है moves in चलती है in this way wind circulation जो होता है is set up बैठता है for polar region दुरुवी शेतर है महाँ पर जो है wind circulation is set up for polar regions at coast line जो समंदर तर होता है area जो होता है the wind from the sea समंदर पर से moves to land समंदर पर से during the day time दौप सुभा के टाइम it is समय होती है it is called sea breeze समंदर हवाई के लाती है at coast line area the wind from the sea moves to land during the day time it is called sea breeze the wind हवा होती है from the land जमीन हवा होती है moves करती है चलती है to sea during the night रात होती है night time क्या के लाती है it is called sea breeze and the wind from the land moves to sea during the night time it is called क्या के लाती है land breeze when cyclone जे चक्रवा is passing from sea shore समंदर के नारा होता है it causes जे बहुत सरी के क्या करता है भारी है बारी बरसात होती है कारण बनता है वीच में फर्धर वर्जन दाफ लूट भी आ सकता है situation हाई स्पीड वाइन वाइन जो हवाइन बहुत तेज तरफ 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 चलती है accompanying cyclone उससे क्या होता है जो हाई स्पीड हवाइन क्या लाती है चक्रवात लाती है cyclone can damage houses सक्लोन आने से क्या है घर तबह हो जाते है trees communication system जो होती है वह भी नस्ट हो जाती etc causing tremendous loss of lives and properties phenomena due to uneven जो होती है uneven जो नहीं धार सकते जैसी असा मने heating of land and water surfaces high speed high speed winds accompanying cyclone मदद करती जो हावा जो हो चलती है हावा है high speed जो चलती है can damage houses trees communication system etc causing tremendous loss of 4 जिससे का है इंसान जान भी कमा देता है वह जो उनकी properties होती है उनको भी नुकसान होता है thunder thunderstorm जो होता है system जो गरस्त है अब textual जो एक्सरसाइज पर आते हैं question number one is here fill in the blank fill the missing word missing word fill करना है in the blank spaces in the following statements fill the missing word in the blank spaces in the following statements number one wind is dash air जो wind है वह moving चला चलती है उसे wind केते हैं wind is moving air जो air चलती है उसे कहते हैं अपने हवा कहते हैं wind is यह लिखेंगे wind is moving air two number है winds are generated पैदा कैसी होती है हवाएं कैसी बनती है generated due to dash hitting on the earth तो unequal हीटिंग होती है सामन हीटिंग से क्या है हवाएं पैदा होती है winds are generated due to unequal hitting on the earth three number near the earth surface जो जमीर के सत्य होती है उसके करीब क्या है dash air rises up whereas dash air comes down यह लिखेंगे near the earth's surface hot air rises गरमावाय बेदा होती है अप पर चलती है whereas cold air comes down one number air moves from a region of dash pressure to a region of dash pressure we write here air moves from a region of high pressure to a region of low pressure now question number two suggest suggest two methods to find out wind direction at a given place answer two methods to find out wind direction at a given at a given place and as follow we will see number one take handful dust and allow it to fall slowly from your hand it will flow in the direction in in which the wind is blowing two number is wind when wind sock are used to find out the wind direction question question 3 state to experiences that matter you think that air exerts pressure dabao se bheti other than those given in the text book state that matter you think that air exerts pressure answer expert kya expertise that make us think air exerts pressure to yaha pa likhao answer experiences experiences that make us think experience how make us think air exerts pressure experiences that make us think air exerts pressure from from the straw from the the pressure in the straw decreases the cold drinks rises up from the bottle 2 number a hollow glass tube is half immerse in water the upper open end of the tube is pressed by the thumb and it is taken out yet water does not fall down now question 4 you want to buy a house would you like to buy a house having windows windows you want to buy a house you want to buy a house you want to buy a house no ventilators but ventilators explain your answer how to explain answer explain answer no such house is not preferable to buy such house is not preferable to buy no such house is not preferable to buy ventilators not to buy why we will tell why it looks like fresh fish in the house house can come here the place here place ventilator to take its place and to take its place एर महाँ पर फ्रेश अपने जगह ले लेती है एंटर्स प्रॉम विंडो इंदा हाउज थर्स क्या है एर जो सर्कुलेशन होता है हवा का गोज ओन चालू रहता है इस तरह इसलिए क्या है बोथ हो विंडो एंड वेंटी लेटर विंडो भी होना चाहिए और हवा के उजास और जो सर्कुलेशन भी चालू रहता है इसलिए बोथ विंडो एंड वेंटी लेटर विंडो जो वेंटी लेटर है आर ज़रूरी है इन दा हाउज Now question number five explain करना है why halls are made क्यों halls किये जाते हैं in hanging banners and hoardings Explain why halls are made in hanging banners and hoardings Answer air exerts pressure अब दावांस चलती है due to this इसलिए क्या है जब प्रेशर होता है बैनर्स एंड ओर्डिंग्ज फ्लिटर एंड टॉर्न वेंड वाइंड इस ब्लॉइंड इस ब्लॉइंड इफ होल्स अगर बने वे होल्स होते हैं तो क्या है देन दावाइन उसमें से पास होती है पासीज थूरू दा होल्स देर इस नो इफेक्ट ओफ एर प्रेशर अंधेम से क्या हवासन से निकल जाती है और जो बैनर्स के जो होल्स होते हैं उसकी दबाव से भी हवा चलती भी है तो भी क्या है वो गिरते नहीं है चलते है तो इसके रिजल्ट दे डू नोट गेट टोल्फटे नहीं हैं तो इसके लिए क्या है जो होते हैं बैनर्स में होल्स किये जाते हैं चलती है due to this pressure इसी दबाव से क्या होता है banners and hoardings क्या है पुडने लगते हैं fritter and torn cut भी जाते हैं when wind is blowing जब हवा चलती है अगर holes ना हो तो if holes are made अगर हवा हम holes रखेंगे तो क्या है then the wind उसमें से pass हो जाएगी और और क्या है तो there is no effect नहीं होगी to air pressure on them as a result इस तरीके से नतीजा क्या निकलता है that they do not get torn वो खटते नहीं है और बेनर जो होते हैं जो hoardings होते हैं वो खटते नहीं है now question number six how will you help तुम कैसे मदद करोगे your neighbors तुमारे पड़ोसी की in case cycle होना का चक्रवाद आता है approach क्या है approach is your village or town how will you help your neighbors in case cyclone जब चक्रवाद आता है approach is your village और town में आता है तुम अपने पड़ोसी की कैसे मदद करोगे answer लिखेंगे we will help our neighbors in case cyclone approach is our town as follow इस तरीके से मदद करेंगे number one we make them aware और हमसे जागरूद उनको क्या है हम जागरूद रखेंगे cyclone से of cyclone जो forecast होते है end warning होती है by tv द्वारा हमें मालूम पड़ जाता है कि ये दिन क्या है cyclone आने वाला है चक्रवात आने वाला है तो we make them उनको आवेर करेंगे जागरूद करेंगे of cyclone से चक्रवाद से जो forecast होते है end warning दी जाती है by tv, radio and news papers news paper में क्या है चालू हो जाती है कि ये time पर ये चक्रवात आने वाला है और हमें क्या है उसे आवेर रहना है, जाकरूत रहना है तो number है we will help हम मदद करेंगे हमारे neighbors की if our neighbors need अगर हमारे जो पड़ोसी को ज़रूरत है police की, fire brigade की और medical treatment की during cyclone तो हमें उसे उसमें भी हम उसकी help करेंगे we will help the neighbors if our neighbors need जरूरी है उसको police fire brigade और medical treatment during cyclone तीर नमबर है we will convince करेंगे हम उसको we will convince them not to go out हम उसे समझाएंगे कोई बाहर जान अच्छी बात नहीं है unnature शरीली phone number है we will help them हम उनकी मदद करेंगे to shift essential उनकी जो essence है जरूरी चीज़े है households domestic animals to the safer places now question number seven what planning is required conceive planning जरूरी है in advance to deal with the situation created by a cyclone answer the following planning is required to deal with the situation created by a cyclone number one we should manage manage करेंगे to shift essential households जो हमारी घरेलू चीज़े हैं domestic animals जो घरेपालतू जानवर है and vehicles जो है to the safer places पर ले जाएंगे जगा पर ले जाएंगे ले जाना चाहिए हमें to keep ready to keep ready the essential goods well packed three number keep all emergency numbers like police fire brigade and medical centers हमें कहीं emergency number रखने हैं जैसे के police fire brigade and medical centers हैं उनके नमबर तो रखने हैं हमें पास में phone number है store करेंगे necessary water and food items पानी का संग्रह करेंगे पानी और खोरा का संग्रह कर ले कर लेंगे five number है unclug all electrical devices को unplug कर देंगे निकाल देंगे जिससे क्या है यह उसमें यह जो है light का जो light की तकलिफ ना हो तो अब क्या है unplug करेंगे all electrical devices six number है not to go नहीं जाना चाहिए हमें to unknown जो जानी जो जग्या है water जो है water locked place by vehicle not to go to unknown जो नहीं unknown water जो लोग्ड है place by vehicle